नमस्कार मित्रों, आज हम सुबह उठने के बाद हमें क्या क्या करना चाहिए जिससे कि हमारा दिन अच्छा जाए, इसके बारे में चर्चा करेंगे। हर किसी के दिन की शुरुआत सुबह उठने से ही होती है। सुबह उठने के बाद हम हमारे मन में क्या विचार करते हैं, इसका हमारे दिन पर बहुत गहरा असर पड़ता है। अगर सुबह उठते ही आप सबसे पहले आपके मन में ये विचार आए कि अरे आज कितना थका हुआ हूँ, आज का दिन तो बहुत ही ख़राब जाएगा, या फिर आलस के विचार आपके मन में आए, तो आपका दिन कैसे अच्छा जाएगा। रात भर शरीर आराम में सोने के बाद अगर आप सुबह उठने के बाद ये विचार करते हैं कि आपका दिन अच्छा नहीं जाएगा या फिर आपके मन में आलस हो, तो ज़रूरी आपका दिन अच्छा नहीं जाएगा। लेकिन आप सुबह उठते ही शांत मन से एकाग्रचित्त होकर ये विचार करें कि आज का दिन मैं अच्छा करूँगा, आज के दिन मैं अच्छे कार्य करूँगा जिससे कि मुझे दिन भर प्रसन्न महसूस हो। सुबह उठते ही हड़बड़ी में कहीं भागना नहीं चाहिए। सुबह उठने के बाद थोड़ी देर लेटना चाहिए। लेटने के बाद थोड़ी देर उठकर बैठकर फिर धीरे धीरे अपने दिन की शुरुआत करने के लिए क्या क्या करना है इसका विचार करें। हमारे दिन के क्या क्या विचार है, क्या क्या कार्य हैं, इन सब पर विचार करके शांत मन से सभी को प्रणाम करके, पृथ्वी माता को, भारत माता को प्रणाम करके अपने दिन की शुरुआत करें। थोड़ी देर ध्यान में बैठकर अपने मन को एकाग्रचित्त करें, फिर पानी पीकर अपने दिन की शुरुआत करें। रात भर हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाती है, इसलिए सुबह उठने के बाद सबसे पहले पानी पीना चाहिए, जिससे कि हमारा शरीर अच्छी तरीके से कार्य करने के लिए तैयार हो जाए। पानी पीने के बाद दातुन, शौच आदि करने के बाद आपको स्नान करना चाहिए। स्नान करते वक्त हर पानी को गंगा के पानी की जैसा पवित्र मानकर उससे स्नान करना चाहिए। कोई भी कार्य करते वक्त आपका भाव जो होता है वही सबसे महत्वपूर्ण होता है। जैसे संत रोहिदास जी ने कहा है, मन चंगा तो कटौती में गंगा। अगर आपका मन साफ है तो आपके घर में ही गंगा है, इसलिए जो भी पानी है उसको गंगा का पवित्र पानी मानकर पवित्र मन से, अच्छे भाव से स्नान करना चाहिए, जिससे कि आपका मन प्रसन्न रहे। अगर आपका मन प्रसन्न रहेगा तो ये आप दिन भर अच्छी तरीके से कार्य कर पाओगे। सुबह सुबह का स्नान आपके शरीर को पवित्र करने के लिए, शरीर की गंदगी मैल को दूर करने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इसलिए स्नान करने से हमारा मन प्रसन्न रहता है, शरीर ताजगी से भर जाता है। स्नान करने के बाद सूर्य को अर्घ देना चाहिए। सूर्य देवता प्रकाश के देवता हैं। सूर्य देव की वजह से हम सभी को प्रकाश हो, मिलता है और हमारे शरीर में चेतना जागृत होती है। सूर्य को अर्घ देने के भी बहुत सारे फायदे हैं, इसलिए स्नान के बाद सूर्य को अर्घ देकर अपने शरीर पर सूर्य की किरणें लेनी चाहिए।
स्नान और सूर्यदेव को अर्घ्य देने के बाद आपके कोई भी इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। सुबह सुबह पूजा करने से, सेवा करने से, किसी की मदद करने से आपके मन में सात्विक भाव जागृत होते हैं। आपका मन इसी वजह से प्रसन्न होता है और कोई भी अच्छा काम करने के बाद आपके मन में हमेशा अच्छे विचार आते हैं, अच्छी सोच आती है और दिन भर आपके मन में रहता है कि आपने कुछ अच्छा काम किया हुआ है, जो कि आपको प्रसन्नता देता रहता है।
उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्युर्मोक्षीयमामृतात्।
सुबह की पूजा के बाद आपको व्यायाम करना चाहिए। व्यायाम की वजह से हमारे शरीर में रक्त संचार बढ़ता है। ब्लड सर्कुलेशन अधिक होने के कारण हमारा शरीर सच में जागृत हो जाता है। हमारी नींद पूरी तरीके से टूट जाती है और हम हमारे दिन के कार्य के लिए तैयार हो जाते हैं। व्यायाम के अन्य लाभ तो बहुत सारे हैं, लेकिन हमारे दिन को और हमारी सुबह को अच्छा करने के लिए व्यायाम सुबह सुबह करना बहुत ही ज़रूरी है। व्यायाम हमें ऊर्जा देता है और हमारी भूख बढ़ाता है, बहुत सारे कार्य करने के लिए शक्ति देता है। इसलिए सुबह सुबह पूजा के बाद व्यायाम भी ज़रूरी है। व्यायाम करने के बाद दुनिया की सबसे शक्तिशाली चीज़, सबसे शक्तिशाली पदार्थ आपको लेना चाहिए, जो कि है दूध। दूध को पूर्णान्न यूँ ही नहीं कहा जाता। दूध आपके शरीर को सबसे अधिक शक्ति प्राप्त करा देता है। इसलिए सुबह व्यायाम के बाद आपको दूध पीना ज़रूरी है। दूध आपके शरीर को शक्ति देता है। शरीर को उपयोगी सभी जीवन सत्व, प्रोटीन, कैल्शियम सब कुछ दूध में होता है। इसलिए सुबह सुबह दूध पीकर अपने दिन की शुरुआत करनी चाहिए। तो मित्रों, अगर सुबह सुबह आप इन सभी चीज़ों को अपने जीवन में अपनाते हो तो आपको ज़रूरी बहुत सारे फ़ायदे होंगे। आप दिन भर प्रसन्न महसूस करोगे, फ्रेश महसूस करोगे। दिन भर आपके मन में और शरीर में ऊर्जा बनी रहेगी। इससे आपका शरीर मजबूत होगा, मन मजबूत होगा, आपके शरीर में निश्चय शक्ति बढ़ेगी। आप कभी भी आलस महसूस नहीं करोगे। आप आलस से कोसों दूर हो जाओगे। तो इन सभी चीज़ों को अपने जीवन में ज़रूर लाइए और आलस को दूर कीजिए। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। आपको वीडियो में और कोई गलतियाँ लगी हो या अच्छा लगा हो तो मुझे नीचे कमेंट्स में वो भी बताइए और इस चैनल की कोई भी एक वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करने की कोशिश कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।